तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। देखिए इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड जिला में, सॉरी झारखंड राज्य के खूंटी जिला में कुछ पदों पे भर्ती आई हुई है। इसमें मेडिकल डिपार्टमेंट की वैकेंसीज है, ठीक है। और इसमें जो है कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा, डायरेक्टली आपको इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार के आधार पे यहाँ पे सिलेक्शन दिया जाएगा। तो चलिए जानते हैं कौन कौन सी पोस्ट है और इसमें सैलरी कितनी मिलेगी। और आपका इंटरव्यू होगा पंद्रह तारीख को, ठीक है। पंद्रह तारीख पंद्रह जून को इंटरव्यू होगा इसी महीने के। तो चलिए जान लेते हैं। और यहाँ पे ऑल ओवर झारखंड के लोग अप्लाई कर पाएंगे, झारखंड से बाहर के कोई भी आदमी है तो प्लीज़ यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सॉरी भैया, मुझे माफ़ करना, केवल और केवल झारखंड के लिए है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोला गया है कि office of the civil surgeon cum chief medical office Khunti, ठीक है। तो ये आपका ऑफिसर खूंटी की ओर से वैकेंसी है, ऑल ओवर झारखंड के लोग अप्लाई कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे दिया गया है रिक्वायरमेंट नोटिस और एक तरफ है डेट ऑफ इंटरव्यू। तो आपका इंटरव्यू का डेट है पंद्रह जून दो हज़ार तेईस को, ठीक है। अब देख लेते हैं, तो यहाँ पे कुछ पोस्टें हैं और उनके यहाँ पे सीट दिए गए हैं। पहला है आपका सर्जन, यानी कि जो शल्य चिकित्सक होता है उसके लिए एक सीटें हैं। फिर एनेस्थीसिया के लिए एक सीटें हैं। फिर है आपका पैथोलॉजिस्ट, इसके लिए एक सीटें हैं। नेक्स्ट है आपका पेडिट्रिशियन, जिसको बच्चों वाला जो डॉक्टर होता है उसको बोलते हैं, ठीक है, शिशु रोग चिकित्सक, हाँ, इसमें एक सीटें हैं। फिर है आपका हेमेटोलॉजिस्ट, इसमें एक सीटें हैं। फिर है मेडिकल ऑफिसर, जिसमें एक सीट है। नेक्स्ट है आपका ऑडियोलॉजिस्ट, इसमें एक सीट है। अगली है काउंसलर की, इसमें एक सीट है। और चार सीटें हैं लैब टेक्नीशियन की। तो अब देख लेते हैं इनकी सैलरी वगैरह क्या रहने वाली है। तो यहाँ पे बोला गया है, ठीक है, आपका जो इंटरव्यू होगा वह साढ़े ग्यारह बजे शुरू हो जाएगा। कहाँ पे होगा? तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हॉल खूंटी में होगा, ठीक है। जो डीसी ऑफिस है खूंटी, वहीं पे हो जाएगा, डीसी ऑफिस खूंटी में। और साढ़े ग्यारह बजे इंटरव्यू शुरू हो जाएगा। यहाँ पे बोला गया है कि essential qualification, job description, term and condition and relevant document can be downloaded. तो चलिए अब भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, सब कुछ यहीं पे है और मैं आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, ठीक है, PDF का। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे बोला गया है कि पोस्ट नेम, फिर essential qualification, job description, term and condition. तो सबसे पहले देखिए पोस्ट नेम, फिर है क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पे आपको MBBS degree with post graduate यानी कि एमएस डिग्री होना चाहिए, diploma from any MCI medical council of India recognised institute in surgeon, ठीक है।
मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और यहाँ पे आपको सैलरी दिया जाएगा एक लाख पाँच हज़ार रुपये पर मंथ के, ठीक है। एनेस्थीसिया में देख लीजिए इस तरह से MBBS with post graduate degree diploma any MCI recognising institute in anaesthesia, ठीक है। एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए, सैलरी वन लाख फाइव थाउजेंड रहेगा। आगे देखते हैं तो पैथोलॉजिस्ट में भी आपको बोला गया है कि एमबीबीएस की डिग्री होनी चाहिए और पैथोलॉजी में होना चाहिए, ठीक है। एमबीबीएस की डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आपका पैथोलॉजी में होना चाहिए, वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, salary one lakh five thousand per month मिलेगा। उसी तरह है आपका पेडिट्रिशियन का, इसमें भी एमबीबीएस की डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएशन इन पेडिट्रिक्स, ठीक है, पेडिट्रिक्स से उसमें एक साल का एक्सपीरियंस और वन लाख फाइव थाउजेंड मांगा गया है। हेमेटोलॉजी में भी वही एमबीबीएस की डिग्री और आपका पोस्ट ग्रेजुएशन हेमेटोलॉजी में होना चाहिए, एक साल की एक्सपीरियंस होना चाहिए, वन लाख फाइव थाउजेंड पर आपको मंथ मिलेगा सैलरी, ठीक है। मेडिकल ऑफिसर में बोला गया है केवल और केवल एमबीबीएस की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहाँ पे आपको सैलरी जो है इसमें थोड़ी कम मिलेगी, सत्तर हज़ार रुपये मिलेगी। फिर देखते हैं तो आपका है ऑडियोलॉजिस्ट, इसमें जो है आपका बोला गया है कि bachelor in audiology and speech language, ठीक है, pathology BSc speech and hearing from RCI, ठीक है। और इसमें बोला गया है कि एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, पच्चीस हज़ार रुपये आपको सैलरी यहाँ पे दिया जाएगा। काउंसलर की देखिए तो काउंसलर की सैलरी सबसे कम है, सोलह हज़ार रुपये है। और इसमें बोला गया है कि मास्टर या फिर बैचलर की डिग्री होनी चाहिए, सोशल वर्क, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, यार मेरा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है मास्टर में तो मैं भी अप्लाई कर सकता हूँ, बट मैं नहीं करूँगा, टेंशन मत कीजिए, ठीक है। Masters bachelors degree in social work या फिर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, या फिर साइकोलॉजी या फिर sociology, home science, hospital and आपका हेल्थ मैनेजमेंट, ठीक है। इसके साथ ही बोला गया है कि एक्सीलेंट होना चाहिए, एक्सीलेंट इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, बातचीत का शैली एकदम धाकड़ होना चाहिए, एक नंबर। फिर fluency in local language both writing and speaking, ठीक है। फिर बोला गया है कि good data management skill, basic computer skill होना चाहिए आपका, M S Word, Excel, PowerPoint, इसमें थोड़ा थोड़ा जानते हो यार, मतलब कंप्यूटर चलाने जानते हो बस, ठीक है। उसके बाद एबिलिटी टू वर्क और टीम, टीम के साथ काम करने का, यहाँ पे बोला गया है कि one year, one years work experience in health sector, तो यहाँ पे आपको सोलह हज़ार दिया जाएगा, ठीक है, पर मंथ की। आगे देखते हैं तो नेक्स्ट यहाँ पे है आपका बोला गया है कि लैब टेक्नीशियन, इसमें चार सीटें हैं और इसमें आपको सत्रह हज़ार रुपये दिया जाएगा, B S C M L T, ठीक है, या फिर diploma in medical laboratory technician counsellor from और रिकॉग्नाइजिंग यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट। बोला गया है कि मिनिमम टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास, ठीक है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए अप्लाई करने के लिए क्या बोला गया है, तो आइए जानते हैं।
चलिए हम लोग नेक्स्ट चीज़ें जान लेते हैं। तो देखिए ये वैकेंसी जो है आपका एक साल के अभी कॉन्ट्रैक्ट पे है और इसको रिन्यूअल किया जाएगा प्रत्येक साल, ये चीज़ इन्होंने बोला है, ठीक है। आगे देखते हैं तो यहाँ पे बोला गया है कि आपको जो है T D S will be applicable per government rules and leaves, आपके छुट्टी वगैरह सारी कुछ गवर्नमेंट रूल के हिसाब से दिया जाएगा, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे बोला गया है कि एज लिमिट मैक्सिमम साठ साल होना चाहिए, किसके लिए, तो पोस्ट ऑफ एस एम ओ, ठीक है। बाकी जितने भी हैं काउंसलर और आपका लैब टेक्नीशियन और छोटे छोटे पोस्टों के लिए, मतलब डॉक्टर वगैरह को छोड़ के आपकी फोर्टी फाइव ईयर होना चाहिए मैक्सिमम एज लिमिट, और बाकी सबके लिए साठ साल, ठीक है। यहाँ पे जो लैब टेक्नीशियन है, काउंसलर है और ऑडियोलॉजिस्ट है, इनके लिए आपकी मैक्सिमम एज फोर्टी फाइव ईयर, बाकी सभी के लिए मैक्सिमम एज सिक्सटी ईयर है, ठीक है। और उम्र की गणना की जाएगी इकतीस दिसंबर 2022 के अनुसार, ठीक है। वहाँ पे देख लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ बोला गया है कि आपको अपीयर हो जाना है पंद्रह जून को, कितना बजे, साढ़े ग्यारह बजे, नोट कर लीजिएगा। खूंटी कहाँ पे, डीसी ऑफिस खूंटी में। आगे देख लेते हैं तो यहाँ पे बोला गया है कि आपका डूरिंग काउंसलिंग, उसके बाद नंबर ऑफ वैकेंसीज, तो ये नंबर जो वैकेंसीज है ये बढ़ भी सकते हैं घट भी सकता है। आगे देख लेते हैं तो यहाँ पे बोला गया है कि आपका और कुछ खास जानकारी यहाँ पे और नहीं दिया गया है। हाँ, एक चीज़ बोला गया है कि आपको जो है सभी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, साथ में ये जो आपका एनेक्चर ए है, ठीक है, यहाँ पे बोला गया है कि annexure A and other detail can be downloaded from district website, ठीक है, खूंटी। तो ये जो है आपको मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, इसका ये एनेक्चर ए, ये पेज आपको डाउनलोड कर लेना है और इसको ले जाना है, ठीक है। इसमें फिल कर लेना है कि name of sorry name in full block letter, अपना नाम भरना है, फिर फादर नेम भरने हैं, ठीक है, या फिर अगर कोई फीमेल है तो husband name, date of birth भरना है आपको, नेशनलिटी इंडियन भरना है, फिर यहाँ पे आपको अपना <clears throat> रिसेंट एक फ़ोटोग्राफ देना है। फिर देख लेते हैं तो यहाँ पे मेडिकल आपके देना है कि क्वालिफिकेशन कहाँ तक पढ़ाई की है मेडिकल, फिर आपको एमसीआई यानी कि medical council of India recognised number आपको देना है, रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर आपका स्पेशलाइजेशन किस में है उसमें देना है इसका यहाँ पे डिटेल, फिर आपकी इस तरह से सब कुछ देना है, work experience, mobile number, email ID, ठीक है, email ID, residential address, mobile number, email, बस इतना कर लेना है। प्लेस में अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख दीजिएगा, ठीक है, और डेट मार दीजिएगा जिस डेट को आप अपियर होंगे, और यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट लिखा गया है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपको करके ये इस पर इस पेज को केवल डाउनलोड करना है, ठीक है। इसको या फिर तीनों पेज को डाउनलोड कर सकते हैं और इसको लेके अपने सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लेकर के आपको इंटरव्यू के लिए पहुंच जाना है उस दिन, ठीक है, पंद्रह जून को। तो अगर आपका कोई दोस्त मेडिकल कोर्स किया हो तो प्लीज़ उन तक वीडियो को शेयर कीजिएगा। और मैं आपको इसी तरह के झारखंड के सभी प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन यहाँ पे देता रहूँगा, चाहे एक पोस्ट हो, चाहे एक सौ हो, चाहे दस हज़ार हो, चाहे एक लाख हो, ठीक है, सबकी मैं वैकेंसी इसी में डालता रहूँगा। तो चैनल पे पहली बार आए हैं और अगर आप झारखंड से हैं तो डेफिनेटली दोस्तों सब्सक्राइब कर ले, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा आपको। बाकी ऑल द बेस्ट, अच्छे से एग्जाम दें अगर आपका है तो, और अगर आपका कोई दोस्त कजन रिलेटिव हो तो उन तक वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड, जोहार, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।